So hello guys, welcome back to our new video. और आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कुछ dog food जो कि आपके डॉग के लिए काफ़ी बेस्ट और cheapest प्राइस में और काफ़ी बजट में होने वाले हैं और आपके डॉग के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्दी और बढ़िया dog food होगा। और वो ऐसे पॉपुलर dog food होंगे जो कि बजट में और काफ़ी बढ़िया भी होंगे। तो काफ़ी वीडियो बढ़िया होने वाली है, तो आप लोग वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए आप लोगों को मैं बता देता हूँ कि आप लोगों को कौन कौन सा dog food बाय करना है और काफ़ी बजट में है। तो नंबर वन पर मैंने रखा है स्मार्ट हर्ट का dog food, जो आपकी स्क्रीन पर आ रहा है वो एडल्ट डॉग के लिए है और इसका वेट वन पॉइंट फाइव के जी है। और इसकी प्राइस की बात करें तो आप लोगों को फाइव नाइन्टी यानी कि पाँच सौ नब्बे में आप लोगों को ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन कहीं पर भी मिल जाएगा। और पपी के लिए ही इसी कंपनी का आता है, ये आपकी स्क्रीन पर आ रहा होगा, स्मार्ट हर्ट का ही पपी के लिए आता है और ये भी वन पॉइंट फाइव के जी का है और इसका फ्लेवर है मिल्क। और इसके प्राइस की बात करें तो आप लोगों को तीन सौ पचास का मिल जाएगा कहीं पर भी। तो चलिए मैं आप लोगों को अब बता देता हूँ नेक्स्ट dog food. तो नेक्स्ट dog food है जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है और काफ़ी ज़्यादा बजट में भी है और इसे सब लोग यूज़ करते हैं, बहुत सारे लोग, और इसे मैं भी यूज़ करता हूँ। और उसका नाम है pedigree one point two K G, जो कि आप लोगों को तीन सौ पैंतालीस का मिल जाएगा और काफ़ी अच्छा dog food होता है और आप जानते ही हैं काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है और इसमें काफ़ी अच्छा फ्लेवर भी आप लोगों को मिल जाएगा। और आप लोग अगर इससे बड़ा लेना चाहते हो तो आप लोगों को वो भी मिल जाएगा और उसमें थोड़ा प्राइस ज़्यादा होता है, तो वो आप लोग अपने हिसाब से ले लीजिएगा। तो चलिए अब मैं आप लोगों को नेक्स्ट dog food बता देता हूँ। तो जो नेक्स्ट dog food है वो है हिमालय का, जो कि आप जानते हैं काफ़ी अच्छा ब्रांड है। और हिमालय का जो dog food होता है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है आपके डॉग के लिए। और इसकी वेट की बात करें तो वन पॉइंट टू के जी का है और प्राइस की बात करें तो आप लोगों को थ्री फिफ्टी यानी कि तीन सौ पचास में आप लोगों को ईज़िली मिल जाएगा। और ये एडल्ट के लिए है। अब चलिए आप लोगों को मैं पपीज़ के लिए भी बता देता हूँ आप लोगों को कौन सा लेना है। पपी के लिए आपके स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, आप लोग ये वाला ले सकते हैं, ये भी काफ़ी बढ़िया है आपके पपी के लिए। और बात करें इसकी वेट की तो ये भी वन पॉइंट टू के जी का मिलता है। और इसकी प्राइस की बात करें तो आप लोगों को थ्री ट्वेंटी फाइव यानी कि तीन सौ पच्चीस का आप लोगों को मिल जाएगा। अब चलिए आप लोगों को मैं नेक्स्ट dog food बताता हूँ। नेक्स्ट dog food है जो कि मीटअप कंपनी का आता है और काफ़ी बढ़िया ये भी dog food है।
और इसका ऑफ़र मुझे बहुत अच्छा लगा, जो कि आप लोग एक लेंगे तो आप लोग को एक और साथ में मिल जाएगा फ्री में, यानी कि buy one get one free इसमें ऑफ़र आता है। और इसमें आप लोग थ्री के जी वाला ले रहे हैं तो आप लोगों को साथ में एक और थ्री के जी का फ्री में मिल जाएगा, यानी कि आप लोगों को छः के जी जो है आप लोगों को फ्री में ही मिल जा रहा है। और इसकी प्राइस की बात करें तो सेवन नाइन्टी यानी कि सात सौ नब्बे का आप लोगों को मिल जाएगा। और ये मैंने एडल्ट का बता दिया, अब मैं पपी वाला भी आप लोगों को बता देता हूँ। तो आपके पपी के लिए जो है आपके स्क्रीन पर शो हो रहा होगा। वेट की बात करें तो वन पॉइंट टू के जी का आपके पपी के लिए है। और इसकी प्राइस की बात करें तो टू नाइन्टी नाइन यानी कि दो सौ निन्यानवे में आप लोगों को मिल जाएगा। और इसमें भी काफ़ी बढ़िया ऑफ़र है, अगर आप लोग एक लेते हैं तो आप लोग को एक और फ्री मिल जाएगा। तो ये काफ़ी बेस्ट ऑफ़र है इस dog food पे, तो आप लोग ज़रूर लें। नेक्स्ट dog food है, अगर आप लोग का बजट काफ़ी ठीक ठाक है और आपके डॉग का ग्रोथ नहीं हो रहा है और बॉडी का ग्रोथ नहीं हो रहा है, हेयर का नहीं हो रहा है, तो आप लोग रॉयल कैनिन का dog food यूज़ करें। काफ़ी अच्छा मतलब कि डॉग का आपका ग्रोथ होगा और काफ़ी अच्छे से आपका डॉग खाएगा भी। और ये dog food थोड़ा सा महंगा होता है लेकिन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होता है, क्योंकि उसकी क्वालिटी बाकी dog food के मुकाबले काफ़ी अच्छी होती है और आप लोग इसे ज़रूर यूज़ करें। बात करें इसकी वेट और प्राइस की तो आप लोग को वन के जी साढ़े छः सौ यानी कि सिक्स नाइन्टी सेवन का आप लोगों को एक के जी मिलता है। महंगा है लेकिन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है आपके डॉग के लिए और काफ़ी प्रीमियम dog food है। इसकी पैकिंग भी काफ़ी बढ़िया होती है और बाकी dog food के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होता है। न्यूट्रिशन भी काफ़ी बढ़िया होती है आपके डॉग के ग्रोथ के लिए। तो चलिए अब मैं पपी के लिए भी बता देता हूँ। पपी के लिए भी काफ़ी बढ़िया होता है रॉयल कैनिन। फिर से मैं बोल रहा हूँ, अगर आपका बजट बढ़िया तो आप लोग पपी के ग्रोथ के लिए रॉयल कैनिन ही यूज़ करें। और इसकी वेट की बात करें, वन के जी का आप लोगों को मिल जाएगा सात सौ इकहत्तर रुपये, यानी कि सेवन सेवेंटी वन में आप लोगों को एक के जी का मिल जा रहा है। तो काफ़ी बढ़िया है आपके पपी के लिए।
नेक्स्ट dog food है, अगर आपका बजट थोड़ा सा कम है और आप अपने पपी के लिए बढ़िया स्टार्टर लेना चाहते हैं तो आपकी स्क्रीन पर जो शो हो रहा है वो ड्रूल्स है। ड्रूल्स कंपनी एक बढ़िया है जो कि कम बजट में आप लोगों को वन पॉइंट टू के जी का मिल रहा है और काफ़ी बढ़िया है। प्राइस की बात करें तो आप लोगों को दो सौ पचहत्तर यानी कि टू सेवेंटी फाइव को आप लोगों को मिल जाएगा ये अमेज़ोन या फ्लिपकार्ट पे। और आप लोग अपने पपी के लिए ड्रूल्स का ही फोकस का भी आप लोग ले सकते हैं। ये आप लोगों को चिकन फ्लेवर में वन पॉइंट टू के जी का आप लोगों को मिल रहा है। और एडल्ट के लिए आप लोग चेक कर लीजिएगा, अपने हिसाब से ले सकते हैं आप लोग। तो आज के लिए बस इतना ही, अभी करते हैं इस वीडियो के एंड। और मैंने जो बजट वाली dog food की लिस्ट आज मैंने आप लोगों को बताया, जो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये भी पसंद आया होगा। तो आप लोग वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।